Guys welcome back to my YouTube channel TechnoVishwajeet. तो गाइस यार लेके आ चुका हूँ आप सभी लोग के लिए एक बहुत ही बेहतरीन Android 11 स्टॉक यूआई theme जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। और अगर आप भी अपने मोबाइल में Android 11 की फीलिंग लेना चाहते हैं तो आज की वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं।
Easy go.
तो गाइस अगर आप भी अपने मोबाइल में Android 11 के स्टॉक theme को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में एक theme फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसका कि यहाँ पर डाउनलोड लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक ड्राइव का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको ये जो theme फाइल है उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने मोबाइल के जो फाइल मैनेजर होता है उसको यहाँ पर ओपन करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद जो डिस्प्ले हिडन फाइल्स है इसको ये आपके में ऑफ हो सकता है, तो इसको आपको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में जाना है डाउनलोड फोल्डर में। डाउनलोड फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पर हमारा जो डाउनलोड फोल्डर है वो ओपन हो जाएगा। और इसके बाद यानी यहाँ पर नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो अभी थोड़ी देर पहले हमने अभी जो एपीके डाउनलोड किया था theme फाइल का वो हमें यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसको यहाँ से आपको डायरेक्टली प्रेस करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है अपने मोबाइल में डी डब्ल्यू डी फोल्डर में। डी डब्ल्यू डी फोल्डर में जाने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बहुत सारे फोल्डर्स आएंगे तो उसको क्लिक करते रहना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जब यहाँ पर पाँच छः फोल्डर आ जाए, जैसे कि यहाँ पर छः फोल्डर आ गया है, तो उसके बाद यहाँ पर आपको टी फोल्डर में जाना है और ये जो theme फाइल अभी हमने कॉपी किया है उसको यहाँ से पेस्ट कर देना है। तो हमने यहाँ पर पहले ही पेस्ट कर दिया था, तो उसके लिए नो करके यहाँ पर हम लोग चल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो theme फाइल था उसको हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के आई theme में को ओपन करना है। आई theme को ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको नीचे लोकल के ऑप्शन पे जाना है। लोकल के ऑप्शन पे जाने के बाद एक बार आप अपने मोबाइल में सबसे पहले चेक कर लीजिएगा यहाँ पर जो सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग के ऑप्शन पे जाके यहाँ पर जो आपका वर्जन रहना चाहिए वो रहना चाहिए six point zero point zero point zero, ये आपके मोबाइल में रहना चाहिए। अगर आपका जो वर्जन है वो हायर वर्जन है तो आप इस वर्जन के एपीके को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिएगा। तो उसके बाद यहाँ पर बैक जाना है, नीचे यहाँ पर लोकल theme का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो हमारा Android 11 का जो स्टॉक theme है वो हमें यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर चाइनीज़ में लिखा गया, उसको इग्नोर कीजिएगा। तेरह एम बी का यहाँ पर आप फाइल देख सकते हैं, सिंपली इसको अप्लाई कर लेना है। तो गाइस theme को अप्लाई करने के बाद यहाँ पर हमारे मोबाइल में theme अप्लाई हो चुका है। सबसे पहले बात करें यहाँ पर लुक के बारे में, तो यहाँ पर जो ऐप आइकन्स है उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर सेम आपको सभी सर्कल में मिल जाते हैं और जो भी यहाँ पर ऐप आइकन आपको दिख रहा है ये यहाँ पर सेम Android 11 के स्टॉक theme की तरह दिखने को मिलता है। कैमरा वगैरह आप देख सकते हैं, कॉल वगैरह सेम आपको यहाँ पर जो Android 11 का जो स्टॉक theme आता है उसकी फीलिंग आपको यहाँ पर मिल रही होगी।
उसके बाद बात करें कंट्रोल सेंटर के बारे में, जो कंट्रोल पैनल है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर कुछ ब्लूइश सेट दिखने को मिलता है, थोड़े मोड़े चेंजेस किए गए हैं, वो भी आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिखने को लग रहा है। तो जिनको भी अपने मोबाइल में एंड्रॉयड 11 का जो स्टॉक theme है उसका इंटरफेस चाहिए तो आप इस theme को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, एक बार आप ट्राई कीजिए। उसके बाद बात करें यहाँ पर स्टेटस बार और नोटिफिकेशन बार के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैटरी वगैरह के जो आइकन्स है उस पर भी यहाँ पर चेंजेस किया गया है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। बात करें स्टेटस बार के बारे में, तो स्टेटस बार में कोई भी चेंजेस नहीं किया गया, क्योंकि जो वीवो का ओरिजिनल जो है वो भी अच्छा लगता है। उसके बाद बात करें कॉल वगैरह के, तो कॉल वगैरह में यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको डायल पैड दिखने को मिलता है और देख ही सकते हैं बहुत ही अच्छा दिखने को लग रहा है। उसके बाद जो मैसेज वगैरह है वो भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखने को मिलता है। और गाइस अब बात करें हमारे लॉक स्क्रीन लुक के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लॉक स्क्रीन का लुक है वो भी आपको स्टॉक theme की तरह दिखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो वॉलपेपर यूज़ किया गया बहुत ही अच्छा वॉलपेपर यूज़ किया गया, एंड्रॉयड 11 का वॉलपेपर है। और जो मेन थिंग है यहाँ पर जो आप देख सकते हैं जो अलार्म यहाँ पर मतलब जो क्लॉक है वो यहाँ पर आपको नीचे की ओर दिया गया है और ये रिफ्लेक्शन भी आप देख सकते हैं, डेट वगैरह दिया गया है, जो दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही एक स्टॉक फीलिंग हमें इस theme में मिल रहा है। तो देखा जाए तो ये जो theme है बहुत ही अच्छा है, जिनको भी अपने मोबाइल में स्टॉक theme का इंटरफेस चाहिए वो इस theme को ज़रूर एक बार यूज़ कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाइए फ्री में यूज़ कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पर लाइक कोई भी वेबसाइट वगैरह का लिंक नहीं दिया गया, ड्राइव का लिंक दिया गया, वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और देखा जाए तो theme बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे वॉलपेपर्स भी यूज़ किए गए हैं और जो आइकन वगैरह है वो भी बहुत ही अच्छा है। तो आपको ये theme कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको और भी किसी theme के रिलेटेड वीडियो देखना है, जैसे कि अगर आपको कलर ओ एस सेवन या फिर किसी भी डिवाइस जैसे कि ऑक्सीजन ओ एस या फिर किसी भी theme के रिलेटेड वीडियो देखना है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर अपने जो भी सजेशन होंगे वो ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और अगर theme अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट से नीचे जाकर सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए, साथ ही साथ जो नोटिफिकेशन बटन है उसको भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि इस तरह के जो भी theme रिलेटेड वीडियो है उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आज के बस इतना ही, मिलते हैं आपको हमारे अगले वीडियो में। और अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो भाई नीचे टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक दिया गया है, जाइए टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलता है आपको हमारे अगले वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत।